नाजरीन आदाव आज की बात में आपका खेर मगदम हैं आज की बात आयोध्या पर आयोध्या में राम मंदिर की तामीर को लेकर हंगामा मचा हुआ है दिल्ली में कल मीटिंग हो चुकी है संतों की और दूसरी मीटिंग जारी है लेकि संतों की मीटिंग तक तो ठीक है उनका जजबाती मामला है और वो एक्तिदार में नहीं है बलकि वो एक आम हंदुस्तानी के तोर पर अपना मतालबा कर रहे हैं और मीटिंग कर रहे हैं हलाकि वो भी ठीक नहीं है, ठीक इसलिए नहीं है कि जब मामला सुप्रीम कोर्ट में जेर समात है तो फिर इस तरीके की बयानबादी या इस किसम की मीटिंग ठीक नहीं है। कि अगर इस किसम की मीटिंग किसी मुस्लिम जमाद की तरफ से बाबरी मस्जिद की तामीर के लिए की जाए तो इसको हकुमत अजादत देगी मेरे ख्याल से नहीं देगी और लाइन आर्डर का हवाला देगी बहुत मुम्किन है कि कुछ लोग इसको देश दरोही भी करार दे दें मुल्क से घड़ारी करार दे दें कि आखिर बाबरी मस्जिद पर मीटिंग के हो रही है लेकिन कुले आम ना सिर्फ एकी मीटिंग हो रही है बलकि बयानबाजी भी हो रही है बात यहां तक होती तब भी घनीमत है लकिन बात यह है कि मरकज में जो वजीरें वो भी घलत बयानी से काम ले रहें वो भी तरह तरह की बातें कर रहेंगे अब आप उमा भारती के ले लीजिए जो कि मरकज में वजीर हैं इन्हों ने ये कहा कि हम मंदिर बना कर रहेंगे। सवाल ये है कि आपको मंदिर बनाने से कौन रोक रहा है। अगर आप मंदिर बनाना चाहते हैं तो पहले सुप्रीम कोट के फैसले के इंतजार करें या तो पिर आप कानून बनाएं लेकिन आप बयान बादी क्यों कर रही है। लेकिन वो खुलकर बयान बादी कर रही है और मुल्क के माहुर को खराब कर रही है। उनका बयान आया है कि हुकूमत को चाहिए कि वो कानून बनाए RSS भी बयान दे रहा है कि इस पर कानून बनाना चाहिए उमा भारती ने कहा कि वो कानून बनाने के लिए किसी भी हद तक मदद करने के लिए तैयार है तो जाहिर की बात है इसमें कहने क्या बात है आप मरकद में वजीर हैं आप रोज वजीर आदम से मुलाखात करती है आपको हक पहुचता है कि आप ये बात करें लेकिन सवाल ये है कि आप सिर्फ बयान क्यों दे रही है ये महौल को खराब करने वाली बात है इसलिए कमस कम एक्तदार में रहते हुए इसकृष्म की बयान बादी नहीं होनी चाहिए कि जिससे मुल कमाहूल खराब हो लेकि इस पर सियास्त जारी है बयान बादी जारी है अब देखना ये है कि इस पर होता क्या है इसका नतीज़ा क्या निकलता है अलाकि जो संजीदा वजीर हैं वो इस पर बोलने से कत्राते हैं खुद वजीर दाखला राजनास सिंग ने राम मंदिर की तामीर पर बहुत खुलकर बयान नहीं दिया बलकि उन्होंने सिर्फ ये कहा है कि जब मंदिर की तामीर होगी तो हर किसी को खुशी होगी यकिनन ये बात चाहिए मुलका मुसल्मान भी कह रहा है कि जब राम मंदिर की तामीर होगी तो खुशी होगी लेकिन तामीर किसी के दिल को दुका कर नहीं होनी चाहिए बलकि तामीर इस अंदाद में हो कि सब का साथ रहे और मुलका विकास रहे लेकिन इस पर कौन अमल करता है ये तो वक्त बताएगा इसके साथ ही एक और ख़बर है वो है मद्द प्रदेश को ले करके मद्द प्रदेश में कॉंग्रेस ने अपनी 165 सीट का एलान कर दिया है अपने 165 उम्मीदवारों का एलान कर दिया गया है जाहिर है कि मद्द प्रदेश में इस वक्त कॉंग्रेस की हवा है और ऐसा लगता है कि कॉंग्रेस शायद वहा हुकूमत बनाए शिवराज सिंग चौहान जो कि BJP से वजीर आला मद्द प्रदेश हैं उनको कल एक बहुत बड़ा जटका लगा है शिवराज सिंग चौहान पर हमला किया उन्हें कहा कि वह 13 साल की हुकूमत चुके है लहाजा अब किसी और को मौकर दिया जाना चाहिए उन्हें कहा कि आप मद्द प्रदेश को शिवराज नहीं बल्कि नाद की दरूरत है चब देखना यह है कि नात बचते हैं कमल अटता है या पिर कमल रहता है और नात नहीं आते अब इसकी लड़ाई मद्द प्रदेश में जारी है कांग्रेश भी पूरी मद्बूती के साथ लगी है लेकिन संजे सिंग के बीजेपी को छोड़कर कांग्रेस में आने से कांग्रेस का होसला बढ़ा है इसके साथ ही एक और रहत की खबर ये है कि एरान से तेल लेने का मामला या रास्ता बिलकुल साफ हो गया है पहली ये खौफ था कि अगर अमरीका ने एरान पर पावंदी आयत की तो फिर क्या हिंदुस्तान को एरान से तेल मिलेगा जाहिर है कि एरान से जब तेल हिंदुस्तान आता है तो तेल की कीमत कम होती है लेकिन अगर एरान तेल देना बंद कर दे या हिंदुस्तान एरान से तेल लेना बंद कर दे तो जाहिर है कि अभी जो तेल पेट्रोल कीमत 85 या 90 रुपए है वो शायद 100 से पार कर जाए लेकिन इस पर हिंदुस्तान अड़ा था कि वो एरान से तेल खरीदेगा और अमरीका को चाहिए कि वो इसकी अजादत दे तो जाहिर है कि अब अमरीका ने भी माहौल को समझा हिंदुस्तान की मजबूरी को समझा और उसने कमसकम हिंदुस्तान को इस बात के लिए राहत दिये राहत क्या बल्कि ये राहत मिलने ही चाहिए थी इससे पहले भी जब अमरीका ने इरान पर पाबंदी आयत की थी तब भी हंदुस्तान इरान से तेल लेता रहा है तो ये अपने आप में एक बड़ी राहत हम कह सकते हैं कि इरान से टेल आने का सिलसिला जारी रहेगा एक खबर और इस वक चल लएए वो ये है कि एक बंगला देश का नौजवान है जो ये कह रहा है कि इनसान बन कर जीना चाहता हूं मुसल्मान नहीं इस पर बंगला देश में उसको काफी धंकी मिली लिएदा वो हिंदुस्तान आ गया है सज्जादू नाम का ये नौजवान जो इनसान की बुनियात पर जीने की बात कर रहा है जाहिर है कि खुद इसलाम जो है इस बात के जादत देता है किसी को धंकी दे करके इसलाम मजभ खुबूल नहीं कराया जा सकता बंगला देश में जो लोग धंकी दे रहे हैं वो गलत कर रहे हैं और हिंदुस्तान में अगर सज्जादू आया है तो जाहिर है उसको जरूर पना मिलेगी कि ऐसे नजाने कितने लोग हैं जो हिंदुस्तान में आते हैं और उनको यहां पना दी जाती है लेकिन सज्जादू को भी कमसकम इतना ख्याल लगना होगा कि वो इस बुनियात पर किसी मजभ की दिलादारी न करे वो इसलाम को न माने ये ठीक है वो मुसल्मान न रहे ये भी ठीक है लेकिन मुसल्मानों को गलत कहना और इसलाम को बुरा बला कहना या किसी भी मजभ को बुरा बला कहना ठीक नहीं है जैसा कि कुछ लोग हिंदुस्तान आने के बात करते हैं और फिर वावाई लूटते हैं वो समझते हैं कि शायद इसलाम को बुरा कहने से हमें वावाई मिलेगी और वो ये समझते हैं कि इसलाम और मुसल्मानों को बुरा कहने से हमारा फाइदा होगा अगर ये नियत है तो नियत ठीक नहीं है बलकि किसी भी मज़ब की दिलादारी नहीं होनी चाहिए इसके साथ ये खबर और है जो दिवाली से मतालिक है खोब धुमधाम से दिवाली मनाने की तैयारी की जा रही है लेकि फी का रंग इसलिए है क्योंकि दिल्ली का रंग बिगड़ा हुआ है दिल्ली का रंग उत्रा हुआ है दिल्ली का रंग इन मानों में उत्रा हुआ है कि यहां आलूदगी के सबब हालात बस से बत्तर हो रहे हैं और यह भी का गया है कि पांच तारीक से आलूदगी में अजाफा होगा ऐसे सूरत में जाहिर हैं जो लोग समझदार हैं वो समझदारी से काम लेंगे और पटाखे कम बजाएंगे क्योंकि अगर पटाखे ज्यादा से ज्यादा बचते हैं तो फिर दिल्ली के हालत वाकरी बस सिबत कर हो जाएगी तो दिल्ली के खोशियां मनाई जाएं दिल्wnली मनाई जाएं एक दूसरे को उपहर दिया जाए एक दूसरे को मुवारक बात दी जाए लेकिन इतना जरूर खियल लगता जाए ज़िसस को जिससे जान उमाल कर नुखसान हो कई बार ऐसा होता है कि दीवाली में लोग जल भी जाते हैं पटाकों से बच्चों को ख्याल लखना पड़ेगा, माबाप को ख्याल लखना पड़ेगा कि वो बहुत ही इतियात के साथ दीवाली मनाएं और कुछ ऐसा करें कि पलूशन कम से कम हो और लोगों को जानी नुक्सान नहोग तो यह है आज की बात हमें अजादत दीजिए ख़दा आफ़े